फ्रेंड्स, हर यूट्यूबर का सपना होता है कि वो एक ना एक बार green screen effect का यानी कि chroma key का ज़रूर उपयोग करे और अपनी वीडियो की क्वालिटी को बहुत अच्छा बनाए। इसको ध्यान में रखते हुए, चूँकि दोस्तों मैं भी एक नया यूट्यूबर हूँ और इसलिए मैं जानता हूँ कि लोग बहुत एक्साइटेड होते हैं green screen को लेकर कि किस प्रकार से वीडियो में green screen effect डाला जाता है। तो एक तरफ आप यहाँ पर इमेज देख पा रहे होंगे जहाँ पास मैं खड़ा हूँ, पीछे पूरा green screen है, यानी कि हरे कलर के पर्दे को मैंने यहाँ पर टांगा हुआ है। दूसरी तरफ आप देख रहे होंगे सेम जो हरा वाला पर्दा था वो हट गया है, लेकिन यहाँ पर background में कुछ दूसरा यहाँ पास मैंने वॉलपेपर या एक तरह से कह सकते हैं background यहाँ सेट कर दिया है। वो भी आप सिर्फ दो मिनट में यहाँ पर कर सकते हैं, बहुत ही आसान है और इससे आसान चीज़ दोस्तों कुछ नहीं होती है। तो आप देख सकते हैं बिफोर यानी कि पहले कैसा था और आफ्टर कैसा था। और ये जो एडिटिंग आपको सिखाने वाला हूँ मैं kinemaster में, तो इसका एक डेमो आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से वीडियो चेंज होता है, वो आपको मज़ा कैसे आएगा। तो यहाँ पास एक डेमो देख लीजिए। सबसे पहले बता दूं कि ये जो वीडियोस मैं बनाता हूं खास करके green screen का, तो वो मैं किचन पे ही शूट करता हूं, क्योंकि किचन पे मुझे क्या होता है पर्दे टांगने के लिए थोड़ा जगह मिल जाता है, प्लस लाइटिंग वगैरह की व्यवस्था ठीक है, तो मैं वही शूट करता हूँ। देख सकते हैं आप मेरे चेहरे पर लाइट जो है थोड़ा ठीक लग रहा है और इसे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ और किस प्रकार से यहाँ पर चेंज होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों मैं शूट करता हूँ। और पर्दा दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो ग्रीन कलर का पर्दा है ज़्यादा बड़ा नहीं है, बस लंबा लंबाई है और ये मैंने अस्सी नब्बे रुपये में मार्केट से मैचिंग सेंटर से ख़रीदा हुआ है, तो आप भी खरीद सकते हैं। तो अब देखिएगा दोस्तों वीडियो की जो क्वालिटी है धीरे से background में मैं किस प्रकार से यहाँ पास एडिट करता हूँ, किस प्रकार से चेंज हो जाएगा आप देखेंगे अभी थोड़े ही सेकंडों के बाद कि पीछे की जो क्वालिटी है आप देख पा रहे होंगे किस प्रकार से चेंज हो गई है। बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर देखने को आपको मिल रही होगी। पूरा जो पीछे का हिस्सा है वो बदल चुका है, किसी को दोस्तों पता भी नहीं चलेगा कि आपने वीडियो कहाँ बनाया है, जिससे इससे पहले आपको पता नहीं चल रहा था। हो सकता है दोस्तों ये वीडियो आगे चलकर वायरल हो, क्योंकि ये मेरे स्ट्रगल डेज के वीडियोस है और मैं अभी स्ट्रगल्स कर रहा हूँ दोस्तों अपने टेक्निकल चैनल को बढ़ाने के लिए। हालांकि मेरे इस अवर मोदी केयर यूट्यूब चैनल पर दस हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, लेकिन ये एक दूसरा चैनल है जिस पर मैं नेटवर्क मार्केटिंग से संबंधित वीडियोज़ डालता हूँ। तो अगर आप चाहते हैं तो उस पर भी जाकर चेक इन कर सकते हैं, मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसी प्रकार की एडिटिंग अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से बहुत ही कम समय में वीडियो को आप एडिट कर पाएंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको कर लेना है kinemaster का ऐप डाउनलोड। बिल्कुल अच्छा ऐप, वहाँ बिल्कुल प्रोटेक्टेड ऐप आपको मिलेगा। गूगल के फर्जी ऐप के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। वाटर मार्क कैसे हटाते हैं ये मैंने पहले ही बता दिया है, उसका टेंशन नहीं है। तो आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है kinemaster. तो चलिए मिलते हैं डाउनलोड करने के बाद। सो ये kinemaster का ऐप जो है मैंने प्ले स्टोर से डाउनलोड करके ओपन कर लिया है। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पास माई प्रोजेक्ट हो सकता है आपको दिखाई ना दे, क्योंकि ये प्रोजेक्ट तभी दिखाई देगा जब आपने कोई प्रोजेक्ट पहले इसमें बनाया हो। तो अगर नहीं बनाया तो यहाँ पर कुछ नहीं दिखाएगा। उसको इस आपको सिंपली करना है क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लाता हूँ। तो क्रिएट न्यू पर आपको क्लिक करना है तो इसमें सिक्सटीन रेशियो नाइन पर आपको चूज़ कर लेना है, क्योंकि हम लोग यूट्यूब के लिए बना रहे हैं। अगर आप इंस्टा वगैरह के लिए बनाते हैं तो इसके लिए आपको ये कर देना था क्लिक। अलग अलग रेशियो होता है सबका, तो हमें यूट्यूब का आपको ध्यान रखना है कि सोलह रेशियो नौ का यहाँ पर आता है। तो सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये मेन पेज कह सकते हैं और यहीं पास आपको कलाकारी करना है फ्रेंड्स, यहीं पास पूरी एडिटिंग है। और ये जो मीडिया लिखा हुआ दिख रहा है यही सबसे मेन चीज़ है। तो आपको सिंपली करना क्या है, जो ये मीडिया लिखा हुआ दोस्तों यहाँ पर दिख रहा है इस पर आपको कर लेना है सिंपली से क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको आपकी गैलरी पर ये जो kinemaster ऐप ले जाएगा और आपको वो इमेज वहाँ पर सेलेक्ट करना है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ मैं वीडियो की बात नहीं कर रहा हूँ, इमेज की बात कर रहा हूँ। वो इमेज यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है जिसे आप background पर लगाना चाहते हैं। ध्यान रहे कि जो इमेज का रेशियो है वो सिक्सटीन रेशियो नाइन ही हो, क्योंकि ऐसे में वीडियो की क्वालिटी अच्छी बनती है और जो रेशियो बहुत अच्छा दिखता है। ऐसा नहीं हो कि आप गलत रेशियो वहाँ पर इस्तेमाल करें। जब भी आप गूगल से डाउनलोड करें तो वहाँ पर हमेशा सिक्सटीन नाइन रेशियो लिख दिया करें ताकि जो इमेज मिले आपको सेम रेशियो में मिल जाए। तो चलिए इसे जो भी इमेज आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं सेलेक्ट करता हूँ सबसे पहले। सो फ्रेंड्स मैंने इमेज सेलेक्ट कर लिया है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इमेज यहाँ पर सेलेक्ट हो गया है, ये आपको दिख रहा होगा। अब बहुत लोगों का डाउट होगा कि ये इमेज तो हमें सिर्फ यहाँ पर सात सेकंड का है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस इमेज को आप अपने वीडियो के अनुसार ऐसे करके लंबा खींच सकते हैं, जितना भी आप चाहें उतना लंबा, इसे एक मिनट, दो मिनट, दस मिनट, हज़ार मिनट भी खींच सकते हैं, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपकी वीडियो के अनुसार आप इसे सेट कर सकते हैं। इसके करने के बाद देख सकते हैं पूरे जो ऑप्शन है वो आपके खुल जाएंगे, यानी कि सब में अभी आपको दिखाई देने लगेगा सेलेक्ट करने का। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको कर लेना है फ्रेंड्स यहाँ पास लेयर पर क्लिक। लेयर से मतलब है कि इसके ऊपर आप कौन सा लेयर लगाना चाहते हैं, किस वीडियो की लेयर लगाना चाहते हैं, तो उस वीडियो को क्लिक कर लीजिए आपकी गैलरी पर दोबारा जाके। तो आपको यहाँ पास लेयर पर क्लिक करना है, आपके गैलरी पर आप पहुँच जाएंगे। आप उसके बाद आपको उस वीडियो को क्लिक कर लेना है जिस वीडियो पर आप ग्रीन इफेक्ट जो डालना चाहते हैं। ध्यान रहे वो वीडियो हरे पर्दे पर शूट होना चाहिए, यानी कि पीछे उसके ग्रीन पर्दा होना चाहिए। तो चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं वीडियो को। इसमें तो फ्रेंड्स एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो ये चार ऑप्शन खुल जाएंगे सेलेक्ट करने से पहले, एक दो तीन चार पाँच, सॉरी पाँच खुल जाएंगे। तो सबसे पहला वाला ऑप्शन आपको क्लिक करना है, ना कि नीचे के कोई ऑप्शन, आपको यही वाला ऑप्शन यहाँ पास क्लिक करना है, ध्यान रखना। तो चलिए जल्दी से क्लिक कर लेते हैं और जो वीडियो है green screen वाला उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पास उस वीडियो को सेलेक्ट करेंगे आपका यहाँ पास ओपन हो जाएगा कुछ इस प्रकार से। आप देख पा रहे होंगे ये वीडियो पूरा यहाँ पर जैसा मैंने दिखाया था पिछला भी आपको डेमो ग्रुप में वो पूरा ओपन हो गया है। और यहाँ नीचे भी आपको देख पा रहे होंगे कुछ इस प्रकार से यहाँ पास इतना वीडियो आ गया। तो इसको हम ऐसा करना है दोस्तों, इसे कम करना है तो आपको सिंपली इसे यहाँ पर जाके जो अंतिम है यहाँ पर जाके आप इसे यहाँ तक ले आना है, बराबर में कर लेना है ताकि वीडियो के एकदम इक्वल रहे। इस प्रकार से बराबर में आपको कर देना है और इसे थोड़ा सा यहाँ पास ऐसे पकड़ना है, क्लिक करना है और इस प्रकार से सेट कर देना है। इसके बाद आप बहुत लोगों को डाउट हो रहा होगा कि ये जो बगल में इतने सारे हैं ये कैसे हटेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, सिंपली देखिएगा आपको अपने इस वाले जो नीचे आपका green screen वाला वीडियो है यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो है इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले सिंगल टैप करना है। सिंगल टैप करने के साथ आपके यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाएंगे। तो आपको करना क्या है, नीचे आना है इस प्रकार से और यहाँ पर क्रॉपिंग आपको दिखाई देगा। यहाँ देख पा रहे होंगे क्रॉपिंग दिखाई देगा, तो इस क्रॉपिंग को आपको क्लिक कर लेना। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पास चारों कोने आपको दिखेंगे, ये देख सकते हैं यहाँ पास ये चारों कोनों में आपको यहाँ पास क्रॉप करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सिंपली उसे ही प्रेस करके ऐसे प्रेस करके यहाँ ले आना जहाँ तक आपका green screen है, ऐसे करके green screen तक इसे सेट कर लेना कुछ इस प्रकार से। तो बाकी उसके बाद पूरा कट जाएगा और यहाँ पास राइट का ऑप्शन है, राइट पे आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पास मैं इसे राइट पर क्लिक कर सकता हूँ। तो देख सकते हैं आप यहाँ पास हमारा जो वीडियो है वो कट चुका है, यानी कि साइड के जितने आ रहे थे वो हट चुके हैं। इसके बाद आपको करना क्या है, अपने वीडियो पर ही सिंगल टैप करना है। तो इस प्रकार से यहाँ सेलेक्टेड हो जाएगा। उसके बाद इस तीर के जो निशान है, एरो का निशान, उससे आपको ऐसा करके खींच लेना है वीडियो के, यानी कि बड़ा कर लेना है। और बड़ा करने के बाद आपको बीच में इस तरह से देख सकते हैं यहाँ सेट हो जाएगा। बीच में सेट होने के बाद आपको फिर बाहर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोबारा अपने वीडियो पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप फिर को आपको नीचे आना है ऐसे करके, और आपको यहाँ पर दिखाई देगा chroma key करके एक ऑप्शन आपको यहाँ पर नजर आएगा। उस chroma key पर आपको यहाँ पर प्रेस कर देना है। प्रेस करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर इनेबल का आएगा, आपको इनेबल कर देना है सिंपल इसे। इनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका अगर ये शो मार्क सेलेक्ट नहीं है तो इसे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। नहीं तो बहुत लोगों का ऐसे रहता है, या एक तरह से बोल सकते हैं, एक मिनट, या ऐसे रहता है, यहाँ पर chroma key सेलेक्ट करने के बाद इस प्रकार से आ जाता है। तो ऐसा नहीं, आपको इस शो मार्क को क्लिक कर लेना है ताकि जो हमारी एडिटिंग अच्छी हो। उसके बाद आप यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर देख रहे होंगे, तो आपको इस प्रकार से मेंटेन करना है इसे और इसे आगे पीछे करके कि आपका जो ये जो काला काला दिख रहा है ये पूरी तरीके से हट जाए। तो मैं यहाँ पास इसे थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ, देख सकते हैं आपको एज it is ऐसे करना है और इसको थोड़ा से इधर करता हूँ ताकि अच्छी से बने, यहाँ पर सेट हो जाए। और थोड़ा इसको ले जाता हूँ ताकि जो हरा हरा साइड में दिखे ना। तो कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पर केवल मेरी परछाई दिख रही है, बाकी जो है हर काला कलर का हो गया, यानी कि वो हट चुका है। तो आपको इसके बाद करना क्या है, सिंपली राइट पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर मैं राइट पर क्लिक कर सकता हूँ, देख सकते हैं आप हट गया होगा। अब वीडियो को थोड़ा प्ले करके आपको मैं दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं आप वीडियो प्ले किया हूँ और पीछे की जो background है दोस्तों पूरी तरीके से हट चुकी है। और वीडियो आप देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त तरीके से जो ग्रीन कलर का पर्दा था वो पूरी तरीके से हट चुका है और वीडियो देखने में ही इतनी अच्छी दिख रही है दोस्तों। तो व्यूवर्स को पसंद ज़रूर आएगी और व्यूवर्स इसे ज़रूर पसंद करेंगे। तो आप इसी प्रकार से एडिटिंग कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीके से एडिटिंग हो जाता है। एडिटिंग होने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली से आपको यहाँ पास इस एरो वाले निशान पर क्लिक कर लेना है। इससे आपका जो वीडियो है वो सेव हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ करके। तो इसे मैंने सिंपली यहाँ क्लिक किया, उसके बाद आपके पास ऑप्शन आएगा ये रेजोल्यूशन और फ्रेम रेट। तो आपको सिंपली जिस भी रेंज पे करना है उसे आपको सेलेक्ट करना है। ध्यान रहे फ्रेम रेट तीस ही रखना है। इसमें आप 720 भी कर सकते हैं या फुल एच डी यानी कि एफ एच डी एक हज़ार अस्सी पिक्सल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक हज़ार अस्सी पे ही करके दिखा रहा हूँ। ना बात करें जो यहाँ पर बीट रेट होता है तो बीट रेट को आपको सिंपली करना क्या है, पाँच और दस के बीच में रखना होता है। तो मैं यहाँ पर लगभग सात में रख रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देता हूँ। तो एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देता हूँ, ये लीजिए कुछ ऐड होगा वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। स्किप में यहाँ स्किप किया। अब यहाँ पर एक्सपोर्ट हो रहा था। एक्सपोर्ट होने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि वीडियो किस प्रकार से एडिट हुआ है।
फ्रेंड्स ये देख रहे होंगे कि हमारा वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको प्ले का ऑप्शन दिखाई देगा, मैं आपको प्ले करके यहाँ पर दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पास मैं आपको एडिट वीडियो से प्ले करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आप किस प्रकार से एडिट हुआ है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मोबाइल को टर्न करके आप देख लीजिए किस प्रकार से यहाँ पास हुआ है। बहुत ही आप प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पास, तो इस रोटेट भी कर देता हूँ, आप देख पाएँ ताकि अच्छे से। ये देखिए किस प्रकार से एडिटिंग हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल रहा है। तो अगर आपको वीडियो दोस्तों पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस यूट्यूब चैनल को अपना प्यार ज़रूर दें दोस्तों, क्योंकि आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है, आपके सब्सक्राइब की बहुत ज़रूरत है। तो कृपया सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, वीडियो में अंत बने रहने।